तो बयासी लाख उत्तराखंड के वोटरों के दिल में आखिरकार है क्या? देवभूमि के दंगल में कौन जीत पाया बयासी लाख वोटरों का दिल? अब इस सवाल के जवाब के लिए कुछ घंटे का इंतजार, क्योंकि कुछ ही घंटों के बाद उत्तराखंड की आवाम बता देगी कि उसके दिल में क्या है। नतीजे भले ही 10 मार्च को आए, लेकिन इस बार उत्तराखंड के सियासत के मैदान में कुछ ऐतिहासिक होने जा रहा है, यह बात तय है। ऐतिहासिक क्यों? बगावत का बिगुल बजाए खड़े कई मंत्रियों के सामने चुनौती अब अपनी सीट बचाने की है। साल 2017 को याद कीजिए या फिर 2012, कई बार ऐसे लम्हे आए जब इतिहास ने बता दिया कि आखिरकार दिग्गजों के लिए अपनी सीट बचाना भी मुश्किल हो गया। कई मंत्री 2017 के चुनाव में अपने चुनावी रण क्षेत्र में चुनाव हार गए। इस बार भी कुछ ऐसा ही संकेत मिल रहा है। कई सीटों पर दिग्गजों के सामने अपनी सीट बचाने तक की चुनौती है। गदरपुर में अरविंद पांडे, नरेंद्र नगर में सुबोध उनियाल, मसूरी में गणेश जोशी। माना जा रहा है कि गणेश जोशी जो दावा करते थे कि मैं एक तरफा जीत हासिल करूंगा, उनकी सीट भी इस वक्त फंसी हुई दिखाई दे रही है। गोदावरी थापली ने मुश्किल खड़ी कर दी है गणेश जोशी के लिए और उनके लिए अपनी सीट बचाना पाना बेहद मुश्किल हो गया। ये तो मैं मंत्रियों की बात कर रहा हूं जिनके लिए अपनी सीट बचाना इस वक्त टेढ़ी खीर साबित हो रहा है। तो ऐसे में सवाल यह कि आखिरकार अब अपनी सीट कौन बचा पाएगा, वो भी तब इतिहास के पन्ने बताते हैं कि 2012 का चुनाव जब खंडूरी है जरूरी का नारा देकर बीजेपी चुनावी रण में उतरी और खंडूरी खुद चुनाव हार गए कोटद्वार से। और 2017 का चुनाव harishrawat, harishrawat खुद दो सीटों से चुनाव लड़े और दोनों सीटों से चुनाव हार गए। तो ऐसे में उत्तराखंड को समझ पाना और समझने का दावा करने वाले इस बात में उलझ जाते हैं कि दिग्गज खुद इस चुनावी रण क्षेत्र में चुनाव हार जाते हैं। अब इतिहास के पन्नों को पलटने की बजाय मौजूदा वक्त के उन पहलुओं को भी हम टटोल के देख लेते हैं जिसमें संकेत और संदेश साफ छिपा है। बीजेपी का नारा था अब की बार 60 पार, वो नारा इस बार मंचों से गूंजा तक नहीं। किसी नेता ने यह नारा नहीं लगाया कि अब की बार 60 पार। अब की बार चुनाव जो हुआ वो पूरी तरह से मुद्दों से भटकता हुआ दिखाई दिया। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं, अब इस बात को समझिए। तुष्टिकरण और ध्रुवीकरण, ये दो अहम मुद्दों पर उत्तराखंड का चुनाव सिमट गया। तुष्टिकरण और ध्रुवीकरण का नतीजा यह रहा कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी पर अटका उत्तराखंड का चुनाव अंतिम दौर के प्रचार के वक्त UniformCivilCode पर आकर टिक गया। जब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने यह ऐलान किया कि हम सत्ता में आएंगे, कमेटी गठित करेंगे, UniformCivilCode बनाएंगे, ड्राफ्ट तैयार करेगी वो कमेटी, तो संकेत साफ था कि आखिरकार भाजपा संकेत और संदेश क्या देना चाह रही है। और अब मैं बागियों का जिक्र करूं तो लगभग 70 में से 11 सीटें ऐसी हैं जहां पर बीजेपी बगावत का सामना कर रही है। 70 में से 11 सीटें जहां पर बीजेपी इस वक्त बगावत झेल रही है। और कांग्रेस के घर के भीतर भी हालात अच्छे नहीं हैं। कांग्रेस भी लगभग एक दर्जन सीटें ऐसी हैं जहां बगावत झेल रही है। खुद हरीश रावत लाल कुआं में बगावत झेल रहे हैं, मुश्किल उनके सामने भी खड़ी है। और ऐसी स्थिति में जहां पर अगर हम बात करें, हरीश रावत तो छोड़िए, मैंने जिक्र किया रुद्रपुर का भी, हाल ही में राजकुमार ठुकराल जो पार्टी के विधायक थे उनका टिकट कटा, वो चुनावी रण में है। रुद्रपुर अब कौन जीतेगा यह भी एक सवाल है। लेकिन जिन मुद्दों का मैं जिक्र कर रहा हूं ये तो बगावत है, तो यानी संकेत बिल्कुल साफ है। और हां, एक महत्वपूर्ण फैक्टर जिसका जिक्र कोई नहीं कर रहा, लगातार News World India आपको बता रहा है कि हरिद्वार की 4 सीटें आप लिख लीजिएगा, 4 सीटों पर बीएसपी का प्रभाव है और बीएसपी ने पूरी तरह से वहां पर अपनी ताकत झोंक रखी है। और इतिहास उठा के देखिएगा, चाहे वो 2002 का चुनाव हो, 2007 का चुनाव हो, 2012 का चुनाव हो या फिर 2017 का, जो वोट प्रतिशत है बीएसपी का, एक फिक्स वोट प्रतिशत, फिक्स। और ये वोट प्रतिशत जब सीटों में कन्वर्ट होता है तो बीएसपी ने 7-7, 8-8 विधायकों को चुनाव जिताया है उत्तराखंड में। और 2012 में भी ऐसा ही हुआ। तो विधायक बीएसपी के हरिद्वार से जीत सकते हैं और यह महत्वपूर्ण फैक्टर होगा, याद रखिएगा। और निर्दलीय भी कई सीटों पर इफेक्ट डाल रहे हैं, कई सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला है। यूकेडी 1 से 2 सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला दे रही है, आम आदमी पार्टी 2 से 3 सीटों पर त्रिकोणीय मुकाबला दे रही है। और एक शख्स ऐसा भी है जो कैबिनेट मंत्री रहा, अपनी पार्टी बना ली और अपने दम पर चुनाव जीतने का हुंकार भर रहे हैं, और वो शख्स भी इस वक्त लीड कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, और वो भी मंत्री के सामने चुनाव लड़ रहे हैं। अब मैं आता हूं उस महत्वपूर्ण पहलू पर जिसका मैं जिक्र कर रहा था, क्यों आखिरकार तुष्टिकरण और ध्रुवीकरण पर चुनाव अटका। अब इस बात को भी समझिए। मैं यहां पर 82 लाख वोटरों का जिक्र इसलिए कर रहा हूं क्योंकि उनको मुद्दों की बजाय जहां पर बेरोजगार 8 लाख से ज्यादा रजिस्टर्ड बेरोजगार हो, बेरोजगारी पर चुनाव ना हो। अब जिस सरकार को बताना चाहिए था कि आखिरकार उसके एजेंडे में वो कौन-कौन से मुद्दे थे जो 5 साल में उसने सॉल्व किए, निष्कर्ष पे पहुंची, लेकिन उसने पुरानी पेंशन, अपना वचन पत्र, घोषणा पत्र, दृष्टि पत्र हर किसी ने जारी किया, मैं ये कह रहा हूं कि पुरानी पेंशन के मामले पर मौजूदा सरकार चुप क्यों रही? दूसरा पहलू, लोकायुक्त, खंडूरी जी का सपना कौन साकार करेगा? यह सवाल हमने मुख्यमंत्री जी से भी पूछा था। मुख्यमंत्री जी ने वही जवाब दिया, प्रवर समिति के पास है। प्रवर समिति के पास किसने सिफारिश की? खुद सरकार ने। यह पहली बार ऐसा हुआ, सरकार सिफारिश करिए प्रवर समिति को, लोकायुक्त सौंप दिया। अब मैं पूछ रहा हूं कि लोकायुक्त का मसला आपके घोषणा पत्र में क्यों नहीं था? लोकायुक्त का मुद्दा गायब। 2012 का सबसे अहम मुद्दा, आप पुरानी पेंशन पर उलझ गए, गैरसैंण राजधानी होगी या नहीं होगी उस पर उलझ गए। तो यानी आप जिन मुद्दों पर उलझे और उलझाने की बजाय आपने एक और दाव अंतिम वक्त में खेल दिया UniformCivilCode का। अब नए जिलों का गठन, कांग्रेस चुप। ऐसा ही ऐलान harishrawat ने जब सत्ता में थे तब किया था। अब उसके बाद गैरसैंण में स्थायी राजधानी हो, सख्त भू कानून हो, ये एजेंडे गायब हैं। जिन एजेंडों पर चुनाव होना चाहिए था, कुल मिलाकर अब यह हो गया कि वो एजेंडे गायब हो गए। तो जनता के दिलों में क्या है, उत्तराखंड की आवाम क्या समझकर वोट डालेगी, यह तय आपको करना है। लेकिन इतना जरूर है, हमारी अपील भी है, गुजारिश भी है News World India की कि आप अपना वोट जरूर डालिएगा। यह लोकतंत्र का पर्व है, महापर्व है और इसमें लोकतंत्र की ताकत आपसे है, तो इसलिए अपना वोट जरूर डालिएगा। कोई धुरंधर हो, कोई सिकंदर हो, यह लोकतंत्र है, राजा आप हैं, यहां प्रजा ही राजा है, तो इसलिए अपना वोट सोच समझ के डालिएगा। कोई अगर यह कहे कि मैं मंत्री था, मंत्री हूं, मंत्री रहूंगा, तो फिर यह गुमान भी उसका दूर कर दीजिएगा, क्योंकि यह वोट की ताकत आपकी ताकत है। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।